फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं suzlon energy की और साथ में हम बात करेंगे ऊर्जा ग्लोबल की। जो मैंने बात कही थी वो बिल्कुल सच साबित हुई। दोनों स्टॉक खिलाड़ी निकले। ऊर्जा ग्लोबल तो बहुत ही तेजी से आगे बढ़ता गया और लगभग एक महीने में आपकी रकम को दुगुना कर चुका है। लेकिन दो दिन से suzlon energy भी बहुत ही जबरदस्त तेजी से आगे बढ़ रहा है। कल तो इन दोनों स्टॉक ने कमाल कर दिया। पूरे बाजार में भयंकर गिरावट थी, चारों बाजू त्राही त्राही मची थी। उस समय ये स्टॉक अपर सर्किट में थे और जो मैं कह रहा था कि ये दोनों स्टॉक आने वाले समय में आपको मल्टीबैगर रिटर्न देंगे, बिल्कुल उस परिपाटी पे ये चलने लगे। और यहाँ पे जो अपडेट है वो देख के आपको भी समझ में आ जाएगा कि ये स्टॉक वाकई प्योर गोल्ड है और यहाँ पे आपको निवेश करना ही चाहिए। ये ग्रीन एनर्जी के जो दोनों स्टॉक है ये आने वाले समय में आपके सारे सपने साकार कर सकते हैं। तो इसके पीछे वजह है उसको जानेंगे। और मैंने आपको लगातार खरीदारी के लिए बोला हुआ है, यहाँ पे लगभग तीन रुपये के आसपास खरीदारी की हुई थी। अब आप देख लो कि सुजलॉन भी साढ़े सात के आसपास आ चुका है, यह स्टॉक भी दौड़ेगा। और साथ में ऊर्जा ग्लोबल तो कमाल कर रहा है, बहुत जल्द ये स्टॉक आपको 500 में जाते हुए दिखाई देंगे। जो हमने टारगेट दिया हुआ है पाँच साल का, वो बिल्कुल जाएंगे वहां तक और आपके निवेश को कई गुना बढ़ा देंगे। लेकिन इसके बीच में आपको कई अप डाउन देखने को मिलेगी। बाजार में भी फिलहाल रोलर कोस्टर बना हुआ है। कल भयंकर गिरावट हुई, आज बहुत बड़ी तेजी हो गई। तो एक दिन में ही बाजार में इतना अप डाउन हो रहा है। ऐसे समय में हमें ऐसे स्टॉक में दाव लगाना चाहिए जो आने वाले समय में देश का भविष्य हो, और वो है ग्रीन एनर्जी से संबंधित स्टॉक, यानी रिन्यूएबल एनर्जी का बिजनेस करने वाली ये कंपनियां। एक विंड टर्बाइन का निर्माण करती है और दूसरी सोलर प्रोडक्ट बनाती है, सोलर रूफटॉप का काम, मेन कामकाज है, साथ में ईवी बैटरी का निर्माण भी करती है। ये दोनों स्टॉक आने वाले समय में आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। तो सारी संभावनाओं को तलाशेंगे, लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बात कर लेंगे हम suzlon energy की। तो अभी साढ़े बारह के आसपास का टाइम है। स्टॉक आज ओपन हुआ 7.30 पर, हाई इसकी 7.45 की है, लो 7.30 का। अभी फिलहाल स्टॉक 5% अपर सर्किट पर लगा हुआ है। यहाँ पे अगर वॉल्यूम देखें बीएसई में, वॉल्यूम भारी हुआ इस लेवल के हिसाब से, जब काफ़ी कम समय में अच्छा वॉल्यूम देखने को हमें मिला है, यानी करीब one crore sixty nine lakh fifty one thousand का वॉल्यूम हो चुका है। सामने one crore twenty eight lakh twenty four thousand की डिलीवरी उठाई गई है और डिलीवरी का percentage seventy five point six five percent है। तो माइंड ब्लोइंग क्वांटिटी में कामकाज हुआ है। ये बहुत भारी क्वांटिटी है, यानी आप देख लो एक तरफ तो सर्किट लगा, उसके बावजूद भी आप देख लो वॉल्यूम कितना शानदार हुआ है। बात कर लेते हैं एनएससी की, तो three crore fifty seven lakh fifty five thousand seven का वॉल्यूम, फिफ्टी सेवन थाउजेंड का वॉल्यूम हुआ है। सामने one crore sixty six lakh ninety four thousand की डिलीवरी उठाई गई है। डिलीवरी का percentage forty six point six nine percent. तो दोनों एक्सचेंज में बहुत ही शानदार कामकाज हो रहा है। अगर हम इसके सेलर बायर के आंकड़े की तरफ चले तो फिलहाल अभी अपर सर्किट लगा हुआ है, लेकिन वन करोड़ फोर्टी थ्री लाख अभी भी लोग खड़े हैं इसको लेने के लिए।
फ्रेंड्स, अगर हम इसके वॉल्यूम को एनालिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका सेवन करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले भी सेवन करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, कल भी सेवन करोड़ का वॉल्यूम था, आज बारह साढ़े बारह के बीच में फाइव करोड़ का वॉल्यूम ऑलरेडी हो चुका है। तो मुझे लग रहा है कि इस बार वॉल्यूम उससे भी आगे जा सकता है, लेकिन सर्किट लगा हुआ है तो लिमिट बंदी हुई है। Four point four zero fifty two week का लो है, nine point four five fifty two week का ही फिलहाल स्टॉक साढ़े सात पे आ चुका है। और जैसा मैं आपको लगातार कह रहा था कि आप बने रहे, काफ़ी लोग कह रहे थे कि सर आपका बताया हुआ ऊर्जा ग्लोबल तो दौड़ रहा है लेकिन सुजलॉन नहीं दौड़ रहा है, तो देख लो आप दो दिन से सुजलॉन ने भी शुरू कर दिया दौड़ना, और कल तो बड़े बाजार में क्रैश के बावजूद भी इसने अपर सर्किट लगाया। पिछले पाँच साल के हिसाब से देखें तो इसका रिटर्न अभी फिलहाल निगेटिव निकल के आ रहा है forty six point seven nine percent का, लेकिन थ्री ईयर के हिसाब से thirty five point four five percent का पॉजिटिव रिटर्न है। वन ईयर के हिसाब से fifty two point zero four percent का पॉजिटिव रिटर्न है। थ्री मंथ के हिसाब से sixteen point four one percent का पॉजिटिव रिटर्न, वन मंथ के हिसाब से seven point nine seven percent का पॉजिटिव रिटर्न, वन डे के हिसाब से फाइव परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न। तो पिछले तीन साल से पॉजिटिव रिटर्न तो मिल रहा है। और आपको ये बात भी ध्यान रखना है, इसके बीच में बाजार में बहुत बड़ा करेक्शन आ चुका है। सेंसेक्स जो 62,000 तक पहुंचा था वो फिलहाल 56,000 तक आ चुका है, तो काफ़ी बड़ा करेक्शन आ चुका है। तो इसमें ये आपको स्टॉक अब दौड़ता हुआ दिखाई देगा। यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कम्युनिटी सेंटीमेंट पूरी तरह से इसके साथ में 94% बाय की कॉल है, 3% होल्ड की कॉल है, ओनली 3% सेल की कॉल है, यानी 97% लोग इसको 100 में से लेना पसंद कर रहे हैं। यहाँ पे पिवोट लेवल चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो 6.77 पर फर्स्ट सपोर्ट है, स्टॉक और नीचे की तरफ गया तो 6.43 तक जा सकता है। थर्ड सपोर्ट 6.27 का है। ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आ रहे हैं वो 7.27 का फर्स्ट टारगेट है, 7.43 का सेकंड टारगेट और 7.77 का थर्ड टारगेट है। लगभग दो टारगेट अचीव हो चुके हैं, अब बिल्कुल बुलिश जोन में स्टॉक है और काफ़ी आगे जा सकता है। ये जो तेजी बन रही है इसके पीछे वजह है कि जो रिपोर्ट्स निकल के आ रही है कि आने वाला जो समय है वो रिन्यूएबल एनर्जी के नाम पे होने वाला है, और ऐसे स्टॉक में आपको दाव लगाना ही चाहिए, क्योंकि जो एनर्जी बिजनेस है इसका, यह एक इसका तोड़ वो है जो परंपरागत ऊर्जा दे ही नहीं सकती। क्योंकि जो सबसे बड़ी बात यह है कि इस बिजनेस में यहाँ पे जो सबसे बड़ा बेनिफिट मिल रहा है वो है इन्वायरमेंट को, साथ में हमारे खुद के हमारे ह्यूमन हेल्थ के लिए, यानी ये जो एनर्जी, क्लीन एनर्जी, जो ग्रीन एनर्जी जिसको कहते हैं, इससे किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं हो रहा, ना हमारे को हो रहा है ना इस पर्यावरण को हो रहा है, और इसीलिए इसको अपनाने की कोशिश जारी है। और विश्व पूरा इसके साथ में जुड़ा हुआ है कि आने वाले समय में हमें ऊर्जा के इसी स्रोत को आगे लेके चलना है। तो आने वाला जो भविष्य है वो तो इसी के नाम पे होने वाला है, और ऐसे समय में हमें निवेश के बारे में सोचना ही चाहिए जो इस सेक्टर के स्टॉक है। और ये आपको सबके लिए बड़ी, आपके लिए बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ये स्टॉक, जो suzlon energy है या फिर आप ग्रीन एनर्जी से संबंधित ऊर्जा ग्लोबल ले लो, ये कौड़ियों के भाव में मिल रहे हैं पेनी स्टॉक की श्रेणी में। तो निवेश करने के बारे में आपको सोचना ही चाहिए। ये आने वाले समय में आपको मल्टीबैगर रिटर्न बिल्कुल देंगे, क्योंकि ये जो ग्रीन एनर्जी है इस ये फिर से रिन्यूएबल है, इसको जितना चाहे उतना प्रोडक्शन आप कर सकते हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि यह एनर्जी आपको किसी भी प्रकार की कोई नुकसान नहीं पहुंचा रही है, तो इसीलिए इस एनर्जी को बहुत बड़ा है जो बेनिफिट मिल रहा है सबकी तरफ से। और सारे जो ब्रोकरेज हाउस है वो भी इस रिन्यूएबल एनर्जी के स्टॉक पर दाव लगाने के लिए कह रहे हैं कि आपको इस समय खरीदारी करनी चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में इन स्टॉक में बहुत अच्छी प्राइस बढ़ेगी। और विश्व के सब देशों ने लगभग ठान लिया कि आने वाले समय में हमें पूरा का पूरा अपना कारोबार जो है वो ग्रीन एनर्जी के ऊपर ही चलाना है। जीरो कार्बन पॉलिसी लाने वाले हैं। हमारे हिंदुस्तान के पीएम ने भी कह दिया कि 2070 तक हमें जीरो कार्बन पर चलना है और 2030 तक लगभग 50 परसेंट हमें पूरा का पूरा अपना कारोबार इस एनर्जी पे लाना है। तो आप देख लो, इस समय निवेश का मौका बनता है, बिल्कुल निवेश कर ले, क्योंकि पूरी तरह से फेवरेबल है ये मार्केट भी और ये गवर्नमेंट भी। तो बिल्कुल निवेश के बारे में सोचें, इनको काफ़ी अच्छी सब्सिडी भी दी जा रही है। फ्रेंड्स, यहाँ पे अब हम चलेंगे ऊर्जा ग्लोबल की तरफ। तो स्टॉक कमाल कर रहा है। अगर हम प्रदर्शन की बात करें तो यहाँ पे 14.20 पे यहाँ पे 5% का अपर सर्किट लगा, यहाँ पे अप डाउन आपको देखने को नहीं मिलेगी, उसके पीछे वजह खुलते ही अपर सर्किट लगना। और मैं ऐसे स्टॉक आपके लिए काफ़ी पहले चुन के निकालता हूँ जो स्टॉक उस समय बिल्कुल डेड अवस्था में होते हैं, यानी बिल्कुल मृत्यु शैया पे होते हैं, वहाँ पे अप डाउन नहीं देखने को मिलता, वहाँ से मैं आपको चुन के वो निकाल के देता हूँ। जैसे मैंने आपको ट्राइडेंट दिया था, ट्राइडेंट काफ़ी समय से छः रुपये के आसपास था, लोग काफ़ी परेशान हो चुके थे, कह रहे थे सर आप इसकी तारीफ इतनी करते हुए बढ़ते बिल्कुल नहीं है। यही बात सुजलॉन और ऊर्जा ग्लोबल के लिए थी। आप चाहे तो पिछले वीडियो मेरे देख सकते हैं, लगातार लोगों के कमेंट आते थे सर आप इन स्टॉक के ऊपर लगातार के ऊपर बोलते हो, इतना सारा कहते हो, लेकिन ये तो बढ़ते ही नहीं। अब देख लो सर, ये स्टॉक दौड़ने लगे तो लगातार दौड़ रहे। और यही बात होती है कि मैं ऐसे स्टॉक को चुन के निकालता हूँ जो आगे जाके आपको अच्छा रिटर्न दे सके। ये बहुत ही निचले लेवल से हमने खरीदारी इनके इन्वेस्टमेंट इनमें किया हुआ है, काफ़ी अच्छा अब रिटर्न मिल रहा है। तो जब बाजार में इतना बड़ा करेक्शन आ चुका है उसके बावजूद भी स्टॉक बहुत तेज़ी से दौड़ रहे हैं और यही होता है ऐसे स्टॉक में निवेश का जरिया। और मैं इसीलिए आपके लिए ऐसे स्टॉक चुन के निकालता हूँ, अगर विश्वास आप करते हो तो आपको अच्छा रिटर्न भी मिलता है। तो फ्रेंड्स, अगर हम इसके वॉल्यूम को देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका 95 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले वन करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, कल इसका थ्री करोड़ का वॉल्यूम था, लेकिन आज मात्र टेन लाख का वॉल्यूम हुआ है और इसके पीछे वजह डायरेक्ट सर्किट लग जाना। Friends, five point zero seven fifty two week का लो है, फोर्टीन पॉइंट टू जीरो इसका फिफ्टी टू वीक हाई है। स्टॉक बिल्कुल अपने फिफ्टी टू वीक के हाई पे और बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। इसके रिटर्न को अगर हम देखें तो पिछले पाँच साल में इसने 946 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। थ्री ईयर के हिसाब से 294 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है, वन ईयर के हिसाब से 111 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है, थ्री मंथ के हिसाब से 129 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है और वन मंथ के हिसाब से 94.52 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है, वन डे के हिसाब से 4.80 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है। यहाँ पे अगर हम कम्युनिटी सेंटीमेंट देखें तो 95 परसेंट बाय की कॉल है, 5 परसेंट होल्ड की कॉल है, नहीं हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं। एक बार इसके पिवोट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो 12.75 पर फर्स्ट सपोर्ट है, स्टॉक और नीचे गया तो 11.95 पर जा सकता है और थर्ड सपोर्ट इसका 11.55 का। ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आ रहा है वो 13.95 का फर्स्ट टारगेट है, 14.35 का सेकंड टारगेट है और 15.15 का थर्ड टारगेट। तो बहुत जल्दी 15 के पार जाने को तैयार हो चुका है। और फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख लो कि suzlon energy में जो तेजी बन रही है, इसके पीछे काफ़ी ज़्यादा रूमर भी चल रही है कि बहुत जल्द इसमें किसी बड़े ग्रुप का कब्जा होगा, यानी प्रमोटर ग्रुप चेंज हो सकता है। और जो हमें इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न में लगातार बड़ा बदलाव होता हुआ दिखाई दे रहा है, काफ़ी कम हो रही है, तो ये हो भी सकता है क्योंकि फिलहाल प्रमोटर के पास बहुत ही कम अपने शेयर बचे हुए हैं। और दूसरी तरफ यहाँ से उससे कोई इसका निगेटिव इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। अगर कोई बड़ा ग्रुप आ भी जाता है तो नई ऊर्जा मिलेगी इस शेयर को और इस कंपनी को, तो फिर हमें तेज़ी से बढ़ता हुआ दिखाई देगा। लेकिन आप अपना इन्वेस्टमेंट बनाए रखें क्योंकि कंपनी का ऑर्डर बुक बहुत मजबूत है, कंपनी कारोबार अच्छा कर रही है, आने वाले समय कंपनी का प्रॉफिट हमें बढ़ता हुआ दिखाई देगा। जैसे कल का अगर आपने मेरा वीडियो देखा होगा तो मैंने उसमें आपको इसमें डिटेल एनालिस करके बताया, उसके फंडामेंटल भी बताया, जहाँ पे देख लो कि आपका रेवेन्यू कंपनी का लगातार बढ़ा है पिछले सितंबर से इस सितंबर के दौरान, तो आपको निवेश के बारे में सोचना ही चाहिए। ऊर्जा ग्लोबल कारोबार बहुत तेज़ी से अपना बढ़ा रही है, ऊर्जा ग्लोबल का मैनेजमेंट भी काफ़ी तेज़ी से मेहनत भी कर रहा है और जिस तरह से इसका रिजल्ट रोका गया है, आने वाले समय में हमें कुछ पॉजिटिव संभावना देखने को मिल सकती है। इनकी संभावना को देखते हुए हमें ऊर्जा ग्लोबल में निवेश के बारे में सोचना चाहिए। ये स्टॉक अभी भी काफ़ी नीचे मिल रहा है, निवेश करें, आने वाले समय में आपको बम्पर रिटर्न देंगे। पाँच साल में ये आपको फाइव हंड्रेड क्रॉस करते हुए दिखाई देंगे, तो निवेश करें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंस एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.